नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार Education Guruji में आपका स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपके परिवार में सरकारी नौकरी नहीं है और आप Hssc यानी हरियाणा की गवर्नमेंट एग्जाम में 5 नंबर पाना चाहते हैं तो आपको एक Affidavit बनवाना पड़ेगा। वो किस तरह बनवाना पड़ेगा उसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। पहले तो सेल्फ टेस्टेड से काम चल जाता था, लेकिन अब नहीं चलेगा। इसलिए अगर आप 5 नंबर पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से और अंत तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कि घर में सरकारी नौकरी न होने पर Affidavit कैसे बनवाना है। इसमें आपको शुरू से लेकर अंत तक बताया जाएगा। और फ्रेंड, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने कुछ नोट्स का लिंक दे दिया है, आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता भी है, पहले तो इस Affidavit से काम चल जाता था, यहाँ पे साइन कर देते थे और इसे अपलोड कर देते थे, लेकिन अब इससे काम नहीं चलेगा। अब आपको ये सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, एनेक्सोर E 1। जो pdf file है ना, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप किसी भी फ़ोटोशॉप पे जाओ और उसे कह दो इसका प्रिंट निकाल दे। वैसे ये फार्म आपको फ़ोटो स्टेट वाली दुकान से भी मिल जाएगा, या फिर जो तहसील में नोटरी वाले बैठते हैं वो भी दे देंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप इसका प्रिंट निकलवा लाओगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। क्यों? क्योंकि आप पहले तहसील में जाओगे, ये फार्म लेके आओगे, इसे भर के नंबरदार या एमसी के साइन कराओगे, फिर दोबारा तहसील में जाओगे। इसलिए आपके लिए बेहतर यही रहेगा। इसकी pdf file का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, आप इसे डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा लें। उसके बाद आपको करना क्या है, सबसे पहले देखो आई, यहाँ पर अपना नाम भर दो, जैसे मैंने भर दिया सोनू। सन या डॉटर, आप किसके बेटे या बेटी हो, यानी आपके फादर का नाम यहाँ पे भर दो, जैसे मैंने भर दिया रमेश, ठीक है। एज्ड, आपकी कितनी उम्र है, यहाँ पर उम्र लिख दो, जैसे मैंने लिख दी 23 साल। और यहाँ पर अपना एड्रेस भर दो, जैसे मैं भर देता हूँ होम नंबर 123 रोहतक, ठीक है। लेकिन अगर गांव से हो आप, आपको करना क्या है, अपना मकान नंबर और गांव का नाम, और फिर लिख देना तहसील का नाम, और डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर है, यहाँ पर लिख दो अपनी डिस्ट्रिक्ट। जैसे मेरी डिस्ट्रिक्ट है रोहतक, तो मैं यहाँ पर रोहतक लिख दूंगा। आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है वो लिख लो आप। उसके बाद यहाँ पे आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो, हरियाणा पुलिस के लिए कर रहे हो तो हरियाणा पुलिस लिख दो, कैनाल पटवारी के लिए कर रहे हो तो कैनाल पटवारी, अकेला पटवारी के लिए कर रहे हो तो पटवारी लिख दो यहाँ पे। उसके बाद कैटेगरी नंबर, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसका कैटेगरी नंबर यहाँ पे लिख दो और एडवर्टाइज नंबर यहाँ पे लिख दो। ये लिखने के बाद जिस तारीख को आप अप्लाई कर रहे हो, यानी जिस तारीख को आप ये Affidavit बनवा रहे हो, वो डेट लिख दो यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे अगर आपके पास आधार कार्ड है तो Aadhaar card number, PAN card है तो PAN card number, voter ID card है तो वोटर आईडी कार्ड नंबर, यानी इन तीनों में से कोई भी एक होना चाहिए आपके पास, उसका नंबर यहाँ पे भर दो आप। इतना हो गया कंप्लीट। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर अपने साइन करने हैं और यहाँ पर अपने साइन करने हैं। तो फ्रेंड, अब आपका फार्म कंप्लीट भरा गया है। अब आपको करना क्या है, अगर आप गांव से हैं तो आपको जाना है नंबरदार या फिर सरपंच के पास, उसके साइन करवाने हैं। नंबरदार या सरपंच, इन दोनों में से किसी भी एक के साइन करवा लो। उसके बाद आपको करवाने हैं पटवारी के साइन। पटवारी के साइन करवाने के बाद फिर करवाने हैं तहसीलदार के साइन। और कई जगह ना तहसीलदार नहीं होता तो आप नायब तहसीलदार के भी साइन करवा सकते हो। ठीक है फ्रेंड, अब बात करते हैं अगर आप शहर से हो, सबसे पहले आपको कराने हैं एमसी के साइन, उसके बाद करवाने हैं पटवारी के और फिर तहसीलदार के। बस फ़र्क इतना है, अगर आप गांव से हैं तो सबसे पहले करवाने हैं नंबरदार या फिर सरपंच के साइन। अगर आप शहर से हो तो आपको करवाने हैं एमसी के साइन, उसके बाद दोनों में सेम है पटवारी और फिर तहसीलदार। सिर्फ आपको इतना काम करना है। फिर आप इस Affidavit का फ़ोटो खींचकर फिर आप जिस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसमें ये अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करें, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को उनके साथ शेयर ज़रूर करें जो हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के फॉर्म भरना चाहते हैं, ताकि उनको भी पता लग जाए कि फॉर्म कैसे भरना है और 5 नंबर कैसे प्राप्त करने हैं। और फ्रेंड, हमारी 1 से 2 दिन में हरियाणा करंट अफेयर की नई बुक आने वाली है, जिसमें आपको हरियाणा के पिछले 1.5 साल के करंट अफेयर, बेस्ट 500 क्वेश्चन, Hssc में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन, हरियाणा मंत्रिमंडल और इस समय कौन क्या है, मोदी सरकार का मंत्रिमंडल और लोकसभा से सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इसमें शामिल किया गया है। और ये बुक हरियाणा के आने वाले सभी गवर्नमेंट एग्जाम जैसे हरियाणा police constable, sub inspector, हरियाणा ग्रुप d, पटवारी, कनाल पटवारी, यानी जो भी हरियाणा के आने वाले एग्जाम हैं उसके लिए इम्पोर्टेंट रहेगी। आप इस बुक को 1 से 2 दिन में हरियाणा में किसी भी बुक शॉप से खरीद सकते हैं।